आप देखें आपके साथ प्रिब्रद्ध दिख्षित एक मुस्लीम यूवक ने गोरक्षा पीट पर हमला किया था उसको लेकर प्रेस कॉनफरेंस कर रहे तो तमाम जानकारी जाथ साज्या कर रहे थे और इसी मुद्धे पर फिलाल चर्चा करेंगे और हमारे साथ साथ मुस्लिम महासंग के अध्यक्ष मौधूर्द है राहुल आनंद हमारे साथ बीजेपी नेता हैं और साथ ही थोड़ी देर में हमारे साथ प्रेल आनंद राजनेतिक विश्चेशक पर जुड़ेंगे आप फिलाल आप तीनों महमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए ब जालिदा टोपी से ही होता है और आज जो गोरक्षा पीच गोरक नात मंदिर में जिस तरीके घटना हुई इसमें भी एक मुस्ली विवक का हाथ है क्या कहना चाहिए आप सब्सक्राइब करेंगे जो अपना नौवर्ड शुरूप वह है और उसके साथ नौराज और जो रमजान के लिवस हमारे एंदी के माधियर से और एंदी के परिवार को नो बठाई है और मुझारद माधियर आपको भी बहुत बढ़ाई है और साथ ही शुकान नाए चिनाब क्या है कि बढ़ी बठिस्मती है हम लोगों को ऐसे नामों से जोड़ा जाता है जो विरोजी जुचें हैं जो हमलावर को जो अवदर भाज़ा सा प्रियों करते हैं जो जहनी जो है वो आतन के लाज़ा करते हैं तो मैं इस पर बड़ा तुपकोश अबिदा मैंसू जो जो हमारा धार्मिक स्कल है हम अपने घार्मिक स्कलो कर जाएं और उपर वाज़े से जितनी मज़ी कायद इस अगशे लेकिन दोसरें कि धार्मिक स्कल पर बुचष कर चाकू तो जोगों पर समझा करना इसकी दिन्ना भी होना चाहिए और सरकार से और अनूम से अपीम एक जाह जी तरह का यह कहिंते हैं जो अखने की भवनाओं को कि पहसा के साथ बंगार ये करते हैं कर्पूव कि अपने प्रिफ घराम करते हैं या पंजाब में कुछ विक्तियों पे हो तो चर्टा होते रहना तहीं इस समाज की जागरूप करता है और सीधा सीधा सवाल ये है मेरा कि आखिर इस तरीके की जो अपराधिक घटना होती है या आतंकी साजित जो होती है उसमें है सम्मिलित क्यों पाया जाता है कि अगर आप अपने मजब को बचाने के लिए दूसरे मजब पर जो हमारे दीन में नहीं है मजब पर हमला करोगे तो आपके जन्नत मिलेगी आपको बुरे मिलेगी उनका ब्रेन वाइस कर दिया जाता है वो जो हमला वार होती है बड़े खुले बाले होती है मैं आप से एक चीज और भी समझना चाहूंगा कि क्या इसलाम इस चीज की इजाज़त देता है तो इसलाम ने तो दीटी को माना दीटी पर हमला करना तो उस तक की अगर चीज़ है तो हम लोग मैं समझते हैं कि उसकी आज होती है वो हम नहीं सब्दाते हैं लेकिन हमारा रभ बुटाए और अगर उसको कोई तकलीफ पहुचाते हैं तो इसलाम दीन और अल्ला किया उसकी तराबर तज़ा है लेकिन हम लोग दीन को अपने मुचाबिश ढाल लेते हैं मनलब हिंदोस्तान का परिप्रिक्ष ले लें तो लाज़में सी बाते हैं हिंदोस्तान में बहुत सी परंपराएं जो हैं मुसलमान वो सवुदी अरभ वाली नहीं करते हैं वो यहां की परंपराउं इसम्बलिक रहते हैं और जहां आपने बाद खेए दीन इस चीज़ की इजाज़त देता है तो मैं बड़े मज़ब जिनेदारी के साथ इस चीज़ को बताउगा कि दीन कहीं पर ही इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कानौन उसको सजा कुछ भी दे जिस बेक्टी ने जिस मुस्मिन समुदाय की बेक्टी ने किसी बंदे पर या कहीं पर हमला किया है उसको अल्ला श्यादी बहुत करार सजा दिलेगी हर मुसल्वान पर रावला अनन्द हमार साथ इसी विजूट चुक हैं बीजेपी से इतना आपक्ष रखेंगे राहुला अनन जी आखिर इतनी बड़ी सुरक्षा में चूक कैसे हो गई कि आप जी आवाई पहुत रियाप तर तर जो जोड़ने कोशिश करेंगे राहुलान को फ़रतली कहां ताब बात रखेंगे जी तो जनाब इस सारे मुझों को लेकर के लाज़ने की लाज़ने की लाज़ने के एनवी पस उठाता है और प्रियावरज की उसमें जो हैं एहम भूनिका निगाते हैं कि हम लोग मसल्मानों को भी संदे हैं इस्लाम को भी संदे हो सब्सक्राइब बहुत बड़े बड़े विद्वान सब्सक्राइब बात रखते हैं और जिस तरीके से आपकी बाते होती है आप बिना पक्षपात के अपने धर्म को लेकर भी कटाक्ष करते हुए नजर आते हैं यह आजकल कम मुस्लिमों में देखा गया है जिस तरीके मैं बहुत शर्मिंदा होता हूं ऐसी बाते हैं जब्सक्राइब बात रखता हैं और तो तू मिलियन से अधित लोग उसको देखते हैं उसका चमर्स मेरे लिए बहुत करते हैं तो जो मजब आलमिक इंसानियत का पघाम देता है अलहुंदो लिल्लाह रबिल आलामीं कह देता है चो मतलब मैं पूरे आलम का रब हूँ तो फिर मुस्लमान उसको अकेला अपना रब रिक्ते हूं मादे हैं जैसे श्री कृष्ण बगवान है जैसे श्री राम हो जैसे विश्रु हो, महिश हो वो सारे आलम के लिए, सारे विश्रु के लिए खाली हिंदों के लिए नहीं है तो लाजमी सी बात है कि जो अच्छा है जो अच्छी बात है जो इसलाम में हो, इसाहियत में हो बिल्कुल इसलाम भी इस चीज़ादत नहीं देता तो यह दो प्रकार से इसकी उपर आप नजर लगा सकते हैं या तो कहीं कोई सुरक्षा अधिकारी के दरब कोई चुक्त नहीं हुई या फिर जो अपरादी जो वहां पर पकड़े गए हैं जिन्होंने अपराद किया है यह पाल गया और यह पकड़ा गया उनकी मंसा चाहती है दुछी बात यह एक समझना हुआ हमारे हिंदुस्तान के अंदर जो सबीड लोगों के लिए यह हैं कि हम अपने लराई को आगे परती की बात करते हैं तो उस समय हम अपने देश की तुरक्षा दवस्पा और देश को स मजनिख पर्यास करते हैं जो जो भी धर्म के लोग हैं मैं किसी धर्म पर किका नहीं कर रहा हैं bronze विनकर उपरादी इससे य यह जातिよろ oppress चैनलग होता है去 तो न हूंधारी तो तो लेनी पड़ेगी ना बीजेपी को कि इतना बड़ा यह इतनी बड़ी घटना हो गई तो लेनी बड़ी घटना बड़ी है और उसकी बात कि है कि तुरक्षाद इतालियों ने पत्परता दिखाते हुए उसको पकर भी लिया जिस प्रकाम से बयान आया है पकर गया हुए उसक्ता जो वो अल्ला हुआ परता चारा लगा रहा था और कह रहा था मुझे घोली मारदो जो शीबसार की तो वो कर्ष्क कहीना कहीं एक द्वेस की भावना को दिखलाता है कि यह वैसे लोग है जिनको शिच्छा का आवाव होता है जो अनुटेटेट हो जाए ती मुंबई से पढ़ा हुआ बताया बताया रहा है रहा है रहे ऐ तो यह कहना ही फिर अलग है और वो क्यामिकल इंजिनियर है वो सब तो इसकी मंसा यह रही है कि वह किसी प्रकार से हिंदू के अस्पानों को वह चोट पहुँचाए और जाले को बना अल्लाहु अक्मार का नारा लगाने क्या जरूरत थी और जिसको सुरक्षा अधिकार्यों ने समय रहते पकर लिया और इसको सलाकों के पीछे डाला लेकिन ये योगी की जो सरकार है उसके वजह से एक चिस्तों दम पात साफ है जो मैं कहना चाहूंगा आपसी चैनल कमाधियम पे कि सामप्रदाइक्ता भावना जो भी भढ़काने की कोसित करते हैं उसके योगी जी का शाषन और प्रशाथ संदोनों ही बहुत दबरदस्ती के साथ अंकुत लगा रहा है यह एक अच्छी पहलती सुरुवात है अगर उस यूवक जिस तरीके से उदावा कर रहा था कि मुझे मार दिया जाए मैं चाहता हूंगी पुलिस शुरुआत हुई साथी पुलिस कर्मियों पर हमला करने क्या जरूरत थी उसके जो बैग था उसमें एक लेप्टॉप और एक बाका उसके हाथ में था और एक उसके बैग में था यह सवालिया निशान जरूर है जी देखें मैं आपकी पूरी बात को बढ़ी बात को बहुत को ना मानने वादा होगा और सभी बख्ता जाएगा जो इसलाम को ना मानने वाला अल्लाव अकबर के नारे नहीं लगाएगा जैसे अन्य है वो तो हम अपने मां के जो पुलिस कर्मी है जो फ्रच्छा कर्मी है उनको बहुत बढ़ाई देखें को बढ़ाई देखें को बढ़ाई जैसे बढ़ा आता चाल दिया है रमजान का माहे मुभारक चलना यार वो कैसा मुसल्माने पड़ा लिखता जो अपनी मस्जिद के बजाए अल्लाव वजबर अपनी मस्जिद में कहना चाहिए और लोगों को यह जायक करना चाहिए कि आलने इंसानियत का पैगाम देता है ये रमजान माहें करें वो टेक्षा मुसल्मान सा पड़ा जिखता जो वहां पर जाके अल्लाव वर्बर के नारे मार रहा था मैं यह तो नहीं कहुंगा सच्चा मुसल्मान तो वह नहीं था चाहिए वह अग्वर के नारे लगा या कुछ भी कहें सच्चा मुसल्मान तो नहीं हो सब्सक्राइब करके कि कुसमें देजा वह पड़ा लिखा मुसल्मान आपके चीजी चैनल पर वैटकर अच्छी बाते करता है अपने घान के बारे में अच्छी बाते करता है दूसरे कि घंच के बारे में अच्छी बाते करना चाहूंगा कि हमें अपनी समाथ के अंदर खास करके जो मुसल्मान जो है उसको हर वक्त इजुकेशन से संबंदित हर वक्त ठिकायत रहती है यह मेरा अग्रा भी रहेगा जो हमारे साथ दो प्रैलिश्ट बाते हैं कि समाच के अंदर और खास करके समत्रदाइता करिके से ना देखा जाए कि यह दोनों वरत को हिंदू और मुसल्मानों को और अपने अपने लेवल से इजुकेशन पर नहां जाए ताकि जो इस प्रकार की जो घटनाएं घटते रहती हैं और देखने को आता हैं यह ना घटे और दूसरी एक जो कठोर समत्रदाइब के समय में यह सुस्तान की जो कल्पना मैं कर रहा हूँ और हम सम मिलकर जो सोचते हैं यह देगा और एक बहुत अच्छी बात यह है कि सुरक्ष्टा अधिकारियों ने इस चीश को टाला जो संप्रादाइटा रंग हो सकता था उसको टालने करा वर्दम कोशिश किया है इसके लिए बढ प्रफिया हुई है इसकी जांच होनी चाहिए और जांच होने के बाद यह बात सा जरुब पता लगाना चाहिए कि उस वेक्टी की मंसा क्या थी वसक्त का सट्टाम उसका जो उसने शुरक्षा देकारियों को भी घायल करने का प्रयास किया जिसके वज़े से जांच का सुरक्षा में तभी तभी तो वह लेकर सला गया लेकिन इसके लिए धन्नेबाद देना चाहिए कभी आपने प्रारमरिक पड़का में ही इस बात होता था जिसमें दो तरह के पलो को देखने का वज़कता है पहला इस देखना है कि सुरक्षा बवस्ता उस समय कहां से सुरक प्राशन देता हूँ इस तरह को एक फाइनल कमेंट ले लेते हैं फारद इलिकाहन साब सब्सक्राइब ने अपनी बात रखिए ours अचिछ उब बहुत ऑ्त होती हो ने इस देखने हैं ऌडिस्त फिर्ट निकिली मेंट प्राशन आंजिए तो फिलाल जिस तरीके से समझने कोशिश की जाए तो गोरक्षा पीछ में जो भी हुआ वो सच में निंदनी है क्योंकि एक सच्चा मुसल्मान इस घटना को अंजाम नहीं दे सकता कही ना कहीं ब्रेंबॉस करके जिस तरीके से भी चर्चा चल लही थी कि ब्रेंबॉस करके कह अखिर वो इंसान वहां तक पहुंचा कैसे और इतनी कड़ी सुरक्षा के बावजूद वहां पर ये सब घटना क्रम हुआ तो फिलाल आज की इस खास चर्चा में मेरे साथ एतना ही देश और दुनिया के अहम खबरों के लिए पने रेंबीन उसके साथ नमस्कार